नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हम लोग घन और घनमूल पर बात करेंगे। पिछली कक्षा में आपने वर्ग और वर्गमूल समझा है एवं उससे संबंधित अभ्यास के प्रश्नों को जरूर हल किया होगा। तो आइए अब हम बात करेंगे आज क्यूब एंड क्यूब रूट की। आपने घन या क्यूब शब्द तो सुना ही होगा। एक चित्र बनाया है हमने बोर्ड पर, आप घन तो देखे ही हैं, क्यूब उसमें क्या होता है, जो आकृति होती है उसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सब बराबर होती है, उसे हम लोग घन की आकृति कहते हैं। अब यदि <clears throat> मान के चलिए कि एक सेंटीमीटर भुजा वाला लंबाई का एक घन है आपके पास। ये जो चित्र हमने बनाया है, मान के चलिए इसमें ये एक घन है जिसकी भुजा की लंबाई एक सेंटीमीटर है। अब इससे हमें एक दूसरा घन बनाना है जिसकी भुजा की लंबाई दो सेंटीमीटर हो जाए, अर्थात वैसा वैसा टू टाइम हो जाए, सब कुछ, लंबाई भी, चौड़ाई भी, ऊंचाई भी, सब होना होगा तभी तो घन बनेगा। और यदि सिर्फ दो को आप जमा करके रख देंगे तो वो घन नहीं घनाभ हो जाएगा। हम क्या कर रहे हैं, एक सेंटीमीटर भुजा वाला एक घन लिए हैं और अब उससे हम प्रयास कर रहे हैं कि दो सेंटीमीटर वाला एक घन बन जाए। तो ये देखिए हमने इस प्रकार सजाया है, घन के ऊपर घन रख करके। अब जो हमारा घन बना है इसकी लंबाई दो एक सेंटीमीटर से बढ़ के दो सेंटीमीटर हो गई, चौड़ाई भी बढ़ गई और ऊंचाई भी बढ़ गई, तीनों ही डायमेंशन में हमने बढ़ा दिया है। तो इसमें कुल कितने घन लगे हैं जरा बताइए, आप खुद से सोचिए। आपको एक सेंटीमीटर का एक घन दे दिया गया है, आपको क्या करना है, उसको दो सेंटीमीटर का घन बनाना है। तो कुल कितने घनों की जरूरत पड़ेगी, आइए हम देखते हैं मिलकर के। कुछ तो आपको स्पष्ट दिख रहा होगा, दस एक तो यहाँ लगा हुआ है, ये इसी का हिस्सा है एक घन का पूरा। ठीक इसके नीचे इधर दूसरा, फिर इधर तीसरा और चौथा घन, इस तरफ आइएगा तो पांचवा, छठा, और इस तरफ जाइएगा तो सातवां और उसके नीचे आठवां, अर्थात कुल आठ घनों की आवश्यकता पड़ती है। ठीक इसी प्रकार से विचार कीजिए कि एक सेंटीमीटर वाले घन हैं, अब आपको दो सेंटीमीटर नहीं तीन सेंटीमीटर भुजा वाला घन बनाना है।
जरा सजा के देखिए कि कितने घन लगेंगे कि उसके भुजा की लंबाई तीन सेंटीमीटर होगी। तो एक तरीका तो ये है कि इसको फिर बढ़ाइए तीन सेंटीमीटर और काउंट कीजिए, या आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब हम घन बना रहे हैं तो उसमें वृद्धि कर रहे हैं तीन जगह पर। घन का आयतन ऐसे आपने सुना होगा, क्या होता है, भुजा, भुजा और भुजा, लंबाई में भी, चौड़ाई में भी और ऊंचाई में भी। तो जब तीन सेंटीमीटर वाला घन बनाना है आपको एक सेंटीमीटर वाला से, तो आप तीन को तीन बार गुना करके भी ज्ञात कर सकते हैं। अर्थात कुल सत्ताईस घन मिलेगा, तब जाके बड़े वाले घन का निर्माण होगा जिसकी भुजा तीन सेंटीमीटर है। और इसी प्रकार से अगर चार सेंटीमीटर करनी होगी तो आप पता कर सकते हैं। तो ये जो हम बात कर रहे हैं, <clears throat> एक ही संख्या को उसी संख्या से तीन बार गुना कर रहे हैं, ये जो गुना हो रहा है इसे ही हम लोग घन कहते हैं। घन, क्यूब करना, क्यूब क्या होता है इसमें, संख्या को स्वयं से ही गुणा करना, कितने टाइम्स, थ्री बार, तब जाके हम कहते हैं उसका कि घन है। जैसे कोई संख्या है अगर x, x को यदि x से ही गुना किया जाए तीन बार, तो ये हो गया आपका x का घन, या इसको कहिए x का क्यूब। या लिखने का तरीका कुछ इसका इस प्रकार भी होता है, x यहाँ पावर के रूप में तीन, घात के रूप में तीन दे देते हैं, मतलब तीन बार गुना किया है, किससे, संख्या को स्वयं उसी से, तो इसे ही कहा जाता है घन। और इस प्रकार से आप किसी का भी घन ज्ञात कर सकते हैं। जैसे वर्ग में हम लोगों ने क्या देखा था, टू टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे थे, दो बार गुना कर रहे थे संख्या को संख्या से, और यहाँ पर घात के जगह पर दो लिख रहे थे। इस बार यदि संख्या को स्वयं से ही तीन बार गुना किया जाए, पावर में यहाँ तीन देंगे, तो उसे हम लोग घन कह देते हैं। जैसे हम यदि कहें एक का घन, तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ एक को एक से ही गुना करना है तीन बार, और जब आप गुना करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, एक। ठीक इसी प्रकार से यदि कहा गया है दो का घन, तो इसका क्या मतलब होगा, दो गुना दो गुना दो, और अर्थ कितना हो जाएगा इसका, गुणा कीजिए खुद से, दो दूनी चार दूनी आठ। आप यदि नोटबुक लेकर बैठे हैं तो कुछ कुछ चीज़ें नोट भी करते चले। ठीक इसी प्रकार से संख्या यदि हम लिखते हैं तीन और उसका क्यूब करते हैं तो इसका क्या मतलब होगा बच्चों, तीन गुना तीन गुना तीन मतलब सत्ताईस। चलिए आगे उसी प्रकार चार का क्यूब लिख लेते हैं, चार गुना चार गुना चार मतलब चौंसठ। पाँच का यदि करेंगे तो क्या हो जाएगा, छः का करेंगे तो उसी प्रकार यदि सात का क्यूब करें तो आठ का करें तो पाँच सौ बारह, नौ का सात सौ उनतीस और दस का क्यूब करें तो एक हज़ार। मतलब अब आप समझ गए होंगे कि क्यूब का मतलब क्या है कि संख्या को उसी के साथ स्वयं के साथ थ्री टाइम्स गुना करना। तो इस प्रकार हमने प्राप्त कर लिया। बीच में आप लिख भी सकते हैं अपनी कॉपी पर जब नोट कर रहे होंगे तो। अब जरा ध्यान दीजिए, ये जो संख्याएं आपको मिली गुना करने के बाद, घन करने के बाद, तो इन संख्याओं को हम कहते हैं पूर्ण घन संख्या। पूर्ण घन संख्या यानी ये पूर्ण रूप से घन है, perfect cube numbers, perfect cube numbers भी आप जोड़ सकते हैं। कौन कौन संख्याएं हैं पूर्ण घन? एक, आठ, सत्ताईस, चौसठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह और इस प्रकार की जो संख्याएं मिल रही है ये है आपकी पूर्ण घन। अब जरा ध्यान दीजिए, एक का क्यूब, एक का घन किए तो एक और दो का घन किए तो आठ। अब एक और दो के बीच में तो कोई प्राकृतिक संख्या है नहीं जिसका हम घन करेंगे तो इसके बीच में आएगा। जाहिर सी बात है कि एक और आठ के बीच में और कोई भी पूर्ण घन संख्या नहीं होगी, एक के बाद सीधे आठ होगा। अब बीच में जितनी भी संख्या है, जैसे पाँच है, छः है, तीन है, चार है, सात है, ये सब संख्याएं पूर्ण घन नहीं होंगी। यानी पूर्ण घन संख्या कुछ खास खास संख्या ही होता है। अब जरा देख लीजिए, एक हजार तक में हम निकाले हैं, चार अंक की छोटी से छोटी संख्या तक पहुंच गए और एक हजार तक में कितनी संख्या है पूर्ण घन? मात्र एक, दो, तीन, चार से लेकर के दस तक। यानी यदि पूछा जाए कि एक हजार तक की गिनती तक, एक हजार तक कुल कितनी परफेक्ट क्यूब नंबर्स हैं, मतलब पूर्ण घन संख्या है, पूर्ण घन संख्या है, बताइए कितनी होगी? अभी आप देख रहे हैं एकदम सामने में बोर्ड पर ही है। एक हजार तक हम जब घन किए हैं तो मात्र ऐसी कितनी संख्याएं हैं? दस संख्या। यदि हम आपको कहें कि सौ तक में, सौ तक कुल कितनी संख्या है जो पूर्ण घन है, बताइए आप ही सामने में देखकर। सौ तक का मतलब पूर्ण घन में कौन कौन आ जाएगा? एक, आठ, सत्ताईस, चौंसठ, फिर तो एक सौ पच्चीस बड़ा हो जाएगा बच्चों, यानी कि एक, दो, तीन, चार, मात्र चार ऐसी संख्याएं हैं सौ तक की गिनती में जो परफेक्ट क्यूब है, पूर्ण घन संख्या है।
यदि किसी संख्या की जांच करना हो कि वो पूर्ण घन है या नहीं, जैसे हम कहते हैं कि क्या 49 एक पूर्ण घन संख्या है, पूर्ण घन संख्या है। अब पूर्ण घन बनने के लिए क्या होना चाहिए? किसी संख्या का स्वयं के साथ तीन बार गुना होना चाहिए। जैसे यहाँ x का घन बनने के लिए क्या हुआ था, x गुना x गुना x हुआ था, यानी कि उसका गुणनखंड यदि हम करें तो किसी एक ही संख्या का तीन बार गुना होना चाहिए। तो आप जानते हैं कि उनचास का क्या मतलब है, सात गुना सात, और तो इसका खंड किया नहीं जा सकता है, और ये तो मात्र दो ही बार गुना हुआ, अर्थात यह एक पूर्ण घन नहीं है। पूर्ण घन होता तो कितनी बार मल्टीप्लाई करना पड़ता? तीन बार। साथ ही साथ आपने जो सारणी प्राप्त किया है उस सारणी से भी पता कर सकते हैं आप। देखिए सत्ताईस के बाद सीधे है चौंसठ, और सत्ताईस किसका घन है? तीन का, और चौंसठ किसका है? चार का, और तीन और चार के बीच में तो कोई संख्या है नहीं जो प्राकृत है, अर्थात चौंसठ पूर्ण घन संख्या नहीं है, नहीं है। ये बात हो गई। अब जरा ध्यान दीजिए, कुछ और बातों पर हम विचार करें। जैसे यहाँ तक हमने क्यूब लिख दिया है, आप चाहें तो फिर इसके आगे ग्यारह का भी लिख सकते हैं, खुद से ढूंढ के बारह का लिख सकते हैं, और यहाँ पता कर सकते हैं क्या आया जो, सॉरी, यहाँ ये ध्यान दीजिए बच्चों, एक का क्यूब कर रहे हैं तो एक आ रहा है, इकाई अंक पर गौर कीजिए, एक है यहाँ तो एक, दो है तो आठ, तीन है तो सात, चार है तो चौंसठ। इस प्रकार आप देख पा रहे हैं सबके लिए अलग अलग इकाई अंक है। अब यदि ग्यारह का आप करेंगे तो आपको आएगा तेरह सौ इकतीस। आप करके देखें, फिर से इसका इकाई अंक एक है तो इसका भी इकाई अंक कितना है? एक है। अर्थात ग्यारह किया, आप इक्कीस का करें, इकतीस का करें, इकतालीस का करें, इकाई अंक हमेशा एक ही रहेगा, फिक्स है। ठीक उसी प्रकार से जैसे दो का क्यूब आपने किया है तो कितना आया है? आठ। अब यदि आप बारह का क्यूब करेंगे तो भी उसका जो इकाई अंक होगा वो आठ ही आएगा। बारह किया यदि बाईस का करें, बत्तीस का करें, बयालीस का करें, तब भी इकाई अंक आठ ही रहेगा। तो मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि घन जब करते हैं, क्यूब जब करते हैं, तो किसी संख्या का इकाई अंक क्या होगा ये पहले से फिक्स है। इसमें देखिए एक, पाँच, छः इनका और शून्य, यदि इतना इकाई अंक हो तो ये नो चेंज, कभी नहीं बदलता है।
परिवर्तनशील नहीं है। कहने का मतलब है वैसी संख्या जिसका इकाई अंक एक हो, पाँच हो, छः हो या शून्य हो, तो उसका क्यूब करने पर क्यूब का जो इकाई अंक होगा वह भी एक होगा, पाँच होगा, छः होगा और शून्य होगा, कभी नहीं बदलेगा। इसके अलावे आप देख पा रहे हैं कि दो के लिए आठ, तीन के लिए सात, चार के लिए चार, सॉरी चार भी आप इसमें जोड़ सकते हैं, छूट गया है, एक, चार, पाँच, छः और शून्य, इन सब चीज़ का नहीं बदलता है। नौ का भी नहीं बदलेगा। यानी अब मेरा लिस्ट ऐसा हो गया, एक, चार, पाँच, छः, नौ, शून्य। इसका परफेक्ट क्यूब करने पर इकाई अंक में वहीं रह जाता है, नहीं बदलता है। तो आप इकाई अंक आसानी से ढूंढ सकते हैं। यदि आप गुना नहीं करना चाह रहे हैं तो इकाई अंक तो ढूंढ ही लीजिएगा। जैसे कोई संख्या आपको दिया गया है, कोई भी संख्या हो, कितनी बड़ी संख्या हो, लिख दिया गया है तीन सौ चौंसठ का होल क्यूब का इकाई अंक क्या होगा, इकाई अंक बताएं। तो हम लोग इसका वास्तविक में होल क्यूब नहीं करेंगे, तीन बार गुना नहीं करने जाएंगे। आप जान लीजिए कि चार है यदि इकाई अंक में, तो उसका क्यूब करेंगे तो हर हाल में उसका इकाई अंक चार ही आएगा, कभी नहीं बदलेगा। इस प्रकार से एक हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, नौ हो, शून्य हो, तो इकाई अंक वहीं रह जाता है। इसके अलावे अगर कोई दूसरा भी पूछे, जैसे पूछ दिया गया है कि 43 का क्यूब का इकाई अंक क्या होगा बताएं, तो जो तीन का होगा वही तैंतालीस का भी होगा, कोई परिवर्तन नहीं। और तीन का कितना होता है बच्चों, सात। तो आपको अलग अलग रटने या याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, दस तक का क्यूब जो हमने लिखा है इसको आप भी लिख करके एक दो बार पढ़ लीजिएगा, अपने आप याद हो जाएगा, काफ़ी आसान है। यदि आप इकाई अंक ढूंढ पा रहे हैं तो आइए अब कुछ और बात करते हैं। आइए बच्चों, हम लोग देखते हैं एक प्रतिरूप, एक मॉडल। चलिए, एक हम लोग क्या कर रहे हैं, लगातार जो विषम संख्या है उसको जोड़ने का प्रयास करते हैं। एक अकेले है, चलिए कितना आ जाएगा, एक। एक के बाद की विषम संख्या कौन है, तीन और पाँच। जरा इसको जोड़ कर देखिए क्या मिलेगा आपको, इसके बाद की विषम संख्या लगातार कौन होगी? पाँच के बाद सात, नौ और ग्यारह। बताइए जोड़कर कितना होगा? जोड़े इसे सत्ताईस। इसके बाद की संख्या यदि लिखे हम तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस। आइए इसको भी हम लोग जोड़ें। नौ सात सोलह पाँच इक्कीस तीन चौबीस, बकाया दो एक तीन एक चार एक पाँच एक छः। आप चाहें तो इसे और भी आगे बढ़ा सकते हैं। इस प्रकार का ये जो एक मॉडल बन रहा है, इसे जरा ध्यान से देखिए, इसे आगे आप अनगिनत तक बढ़ा सकते हैं। ये वस्तुतः एक का क्यूब है। आठ क्या है? अभी आपने देखा था दो का घन करने पर आठ प्राप्त हो रहा था। सत्ताईस क्या है बच्चों? तीन का घन। और चौंसठ क्या है? चार का घन। जरा देखिए किस प्रकार से हम घन ज्ञात करने के लिए लगातार विषम संख्याओं को जोड़कर भी प्राप्त कर सकते हैं। एक तरीका तो आपने देखा ही है कि संख्या को उसी के साथ तीन बार गुना करें तो आपको घन प्राप्त हो जाएगा। दूसरा एक और बहुत ही रोचक प्रतिरूप हमने ढूंढा, क्या ढूंढा कि <clears throat> संख्या का क्यूब आप लगातार विषम संख्याओं के योग के साथ कर सकते हैं। जैसे पाँच का क्यूब अगर करना होगा आपको, बताइए पाँच का क्यूब तो किसको किसको जोड़ना पड़ेगा लगातार विषम संख्या में? इक्कीस प्लस तेईस प्लस पच्चीस प्लस सत्ताईस प्लस उनतीस। पांच संख्या लेनी पड़ेगी, एक दो तीन चार और पाँच। अब इन संख्याओं का यदि आप योग करेंगे, जोड़ेंगे तो बिल्कुल पाँच के क्यूब के बराबर आएगा। अब यहाँ दो बातें हैं कि पाँच का क्यूब करना है तो शुरू कहाँ से करें, कहाँ तक जाएं। तो आइए हम लोग ढूंढने का प्रयास करते हैं, सब कुछ तो यहीं मिलेगा। जैसे एक का क्यूब था तो कहाँ से शुरू किया, एक से। दो का क्यूब है तो कहाँ से शुरू कर रहे हैं, तीन से। तीन का क्यूब कर रहे हैं तो कहाँ से शुरू कर रहे हैं, सात से। और चार के क्यूब के लिए कहाँ से शुरू किया, तेरह के लिए। तो क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है, कोई संबंध है? इस एक एक के बीच में, दो तीन के बीच में, तीन और सात के बीच में, चार और तेरह के बीच में? अगर है तो कैसा संबंध है, खुद से ढूंढने का प्रयास कीजिए। दर से जरा देखिए, तीन से लेते हैं, यहाँ पर है दो, तो दो से तीन कैसे प्राप्त हुआ है, दो गुना एक प्लस एक। ठीक इसी प्रकार अगला है सात से शुरू किया था, किसके क्यूब के लिए, तीन के लिए। कैसे प्राप्त करेंगे, तीन गुना दो प्लस एक। देखिएगा एकदम वही मॉडल, वही रिलेशन बार बार रिपीट हो रहा है कि नहीं। जैसे है संख्या तेरह, क्या है इसमें? चार गुना तीन प्लस एक। कैसे प्राप्त हो रहा है? जो भी संख्या है उससे का गुना करना है एक कम से और जोड़ एक, यानी जिस भी संख्या का आपको क्यूब निकालना है, जैसे तीन का क्यूब निकालना है हमको, तो हम क्या करेंगे, जिस भी संख्या का करना है उतना गुना उससे एक कम और प्लस वन, ऐसे। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमको दस का क्यूब ज्ञात करना है बच्चों, तो बताइए कहाँ से शुरू करें, कैसे शुरू होगा? तो बहुत आसान है, दस को उससे एक कम से गुना कर दीजिए। जैसे तीन है तो दो से गुना किए थे एक जोड़े, चार है तो तीन से गुना किए हैं एक जोड़े हैं, तो दस है तो कितना से गुना करेंगे? नौ से। दस गुना नौ प्लस एक यानी कि इक्यानवे। इक्यानवे से अब लगातार विषम संख्याओं को लिखते जाना है और उसको जोड़ देना है। और कितनी विषम संख्याएं लिखनी होगी? देखिए एक के क्यूब के लिए एक लिखा गया है, दो के क्यूब के लिए दो, तीन के क्यूब के लिए तीन, चार के क्यूब के लिए चार संख्याओं को जोड़ा गया, तो दस के क्यूब के लिए कितनी संख्याओं को जोड़ा जाएगा? दस लगातार विषम संख्या। स्टार्टिंग फ्रॉम कहाँ से शुरू होगा? इक्यानवे से, मतलब इक्यानवे प्लस तिरानवे प्लस पंचानवे, ऐसे करके दस विषम संख्या लिखेंगे और उसको जोड़ेंगे, तब वह दस के क्यूब के बराबर हो जाएगा। तो आपने देखा काफ़ी इंटरेस्टिंग मॉडल छुपा हुआ था, यहाँ एक प्रतिरूप था, इसे हम लोगों ने देखा। आप भी प्रयास कीजिए इस प्रकार करने का, और कुछ एक संख्याओं का क्यूब इस प्रकार से भी ढूंढिए। लगातार विषम संख्याओं का योग करके भी कुछ एक विषम संख्या, सॉरी, कुछ एक संख्याओं के क्यूब को निकालिए। अब जरा ध्यान दीजिए, कुछ और बात कर ले हम लोग। अभी तक जितनी आपने देखी है घन, जो हमने सारणी बनाया था एक से दस तक में, उस सारणी पर आप जरा सरसरी निगाह डालिए, आपने यदि कॉपी पर नोट किया है तो, और उसमें जितनी भी सम संख्या है आप जरा देखिए कि उसका क्यूब करने से जो प्राप्त हुआ है वो कौन सी संख्या प्राप्त हुई है। क्या सम ही प्राप्त हुआ है, विषम प्राप्त हुआ है, या कभी सम कभी विषम प्राप्त हुआ है? जरा ध्यान दीजिए। सम संख्या का मतलब किन संख्याओं की हम बात कर रहे हैं बच्चों? दो का क्यूब की बात कर रहे हैं, बिल्कुल। कितना होगा? आठ। चार का क्यूब चौंसठ, छः का क्यूब दो सौ सोलह, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह, दस का क्यूब एक हजार, और इसी प्रकार बारह का क्यूब आप दूर तक कर सकते हैं। देखिए जहां भी लिया हमने सम संख्या, और जब सम संख्या का हम लोग घन कर रहे हैं तो जो घनफल है वो भी कौन सी संख्या प्राप्त हो रही है? बिल्कुल ठीक, सम संख्या। अर्थात यदि कभी पूछा जाए कि सम संख्या का घन कौन सी संख्या होती है, तो सम संख्या का घन करने पर सम संख्या ही प्राप्त होता है।
ठीक उसी प्रकार से बच्चों आप विषम संख्या के लिए भी खुद से ढूंढ सकते हैं, कहीं याद करने या रटने की जरूरत नहीं है। आपके पास जो सारणी है वहाँ जाइए, वहाँ से सब पता चला जाएगा। अब जो विषम संख्या है वैसी संख्याओं को उठाइए और देखिए कि जब उसका क्यूब कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है। एक का क्यूब एक, कैसी संख्या? विषम संख्या। तीन का क्यूब सत्ताईस, कैसी संख्या? विषम संख्या। पाँच का घन एक सौ पच्चीस, कैसी है संख्या? विषम। सात का क्यूब या सात का घन तीन सौ तैंतालीस। ऐसे आप और भी जांच कर सकते हैं। आप पाएंगे कि विषम संख्या का घन करने पर भी हमेशा ऑलवेज विषम संख्या ही मिलता है। हमारे कहे से मत मानिए, आप बात को खुद कसौटी पर कसिए और तब विश्वास कीजिए, विषम संख्या ही प्राप्त होता है। तो हम लोगों ने बात कर लिया है घन के बारे में, इकाई अंक की बात किया, सम के घन करने से क्या होता है, विषम के घन करने से क्या होता है, साथ ही साथ इस प्रकार का एक जो प्रतिरूप छुपा हुआ था उसको भी हम लोगों ने ढूंढा है। आइए अब हम कुछ और घन की बात करते हैं। घन करना तो हम सीख ही गए हैं। अब किसी भी संख्या का सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड की बात करते हैं। अभाज्य गुणनखंड, आप तो वर्ग और वर्गमूल भी पढ़े हैं, इसके पहले भी लसा मसा पढ़े हैं, तो सब जगह अभाज्य गुणनखंड की जरूरत थी और आप पूरा विश्वास है कि आपको आता भी है करने। जैसे कोई संख्या लिखा हुआ है छः, तो उसका गुणनखंड क्या हो जाएगा बच्चों? बिल्कुल ठीक, दो गुणा तीन। ऐसे खंड में करना है कि दोनों को सबका सब अभाज्य संख्या ही हो। जैसे हमारे पास यदि लिखा हुआ है तीस, तो बताइए इसका अभाज्य गुणनखंड क्या हो जाएगा? बिल्कुल ठीक, दो गुणा तीन गुणा पाँच, अभाज्य गुणनखंड आ रहा है। अब कुछ संख्याओं का घन हम लोग अभाज्य गुणनखंड के रूप में ही करेंगे। आइए कुछ और संख्याओं का घन करते हैं आपके साथ मिलकर के। जैसे संख्या हम ले रहे हैं कोई भी, चलिए छह ही ले लेते हैं। तो सबसे पहले इसका गुणनखंड करेंगे, अभाज्य गुणनखंड, फिर इसका घन करेंगे अर्थात छः का क्यूब, और जब छः का क्यूब करेंगे तो दो गुना तीन का भी क्यूब होगा। तो इस स्थिति में हमारा जो प्राप्त होगा वो हो जाएगा दो गुना तीन, दो गुना तीन और दो गुना तीन। ये क्या लिखे हैं हमने, कोई भी संख्या ले लिया है रैंडमली, संख्या का गुणनखंड किए हैं, अभाज्य गुणनखंड।
और ये क्या किए हैं, घन किए हैं, उसका घन का गुणनखंड इस प्रकार से। और भी किसी संख्या का आप कर सकते हैं। चलिए जैसे हम कर रहे हैं बारह का, दो गुना दो गुना सॉरी तीन। अब इसका जब घन करेंगे मतलब इतना गुना इतना गुना इतना तीन बार, तो हो जाएगा दो गुना दो गुना तीन एक बार, दो गुना दो गुना तीन दो बार, दो गुना दो गुना तीन तीन बार। इसी प्रकार से और किसी संख्या का ले लें आप, जैसे हम ले रहे हैं पंद्रह, तीन गुना पाँच, तीन गुना पाँच, तीन गुना पाँच, तीन गुना पाँच, ये करना होगा। अब जरा ध्यान दीजिए, जो घन बना हमारा, अब ये सब संख्याएं पूर्ण घन होगी और पूर्ण घन में यहाँ देखिए दो कितनी बार मिला, एक दो तीन बार, तीन कितनी बार मिला है, एक दो तीन बार। ठीक उसी प्रकार इसमें देखिए दो, एक दो तीन चार पाँच छः बार, और आपका तीन कितनी बार, एक दो तीन बार। इसमें यदि आप देखेंगे तो तीन एक दो तीन बार और पाँच मिला है बच्चों तीन बार। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि यदि कोई संख्या है और उसका हम घन करते हैं, गुणनखंड करते हैं उसका, तो जो घन का गुणनखंड होता है वह भी हमेशा घात के रूप में तीन को साथ लाता है, यानी तीन तीन का युग्म बनाता है। कहने का मतलब यह है कि किसी भी पूर्ण घन का यदि गुणनखंड किया जाए तब वह हमेशा तीन तीन का समूह बनाएगा, और यदि तीन का समूह नहीं बनाता है तो समझिए कि वह पूर्ण घन संख्या नहीं है। आइए इसे थोड़ा सा और विस्तार समझते हैं। हम लोग इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि यदि किसी संख्या जो पूर्ण घन है उसका जो गुणनखंड होगा हमेशा तीन तीन के साथ में आएगा, तीन तीन के युग्म में आएगा। अर्थात कोई संख्या पूर्ण घन है या नहीं, इसकी जांच हम बड़े आसानी से उसका गुणनखंड करके कर सकते हैं। गुणनखंड करके ये देख लेंगे कि क्या उसमें तीन तीन का समूह लग रहा है। यदि लग रहा है तो वह पूर्ण घन है, अदरवाइज वह पूर्ण घन नहीं है। जैसे आइए हम लोग साथ में मिलकर जांच करते हैं कि क्या पाँच सौ एक पूर्ण घन संख्या है, पूर्ण घन संख्या है।
तो ऐसे प्रश्नों के जांच के लिए आपको क्या करना होगा, उसका अभाज्य गुणनखंड। आइए हम साथ में मिलकर करते हैं। आपको आता है अभाज्य गुणनखंड, बिल्कुल आप स्वयं से कीजिए, हमारे इंतजार में ना रहें। इस प्रकार से आप आसानी से कर सकते हैं अभाज्य गुणनखंड। और करने के बाद आपने क्या प्राप्त किया, दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। अब आपको देखना है कि इसके अंदर जो भी अभाज्य संख्याएं आई, क्या वह तीन तीन के समूह में आई? तो आपने क्या देखा कि पाँच तो तीन के समूह में है, लेकिन दो तीन के समूह में नहीं है। और जब तक तीन का समूह नहीं बनेगा तब तक वह पूर्ण घन तो होगा नहीं, क्योंकि अभी हमने देखा है कि किसी भी संख्या का जब घन करते हैं तो उसके जो गुणनखंड होते हैं वह हमेशा तीन के ही समूह में होते हैं। अतः यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 501 पूर्ण घन संख्या नहीं है, संख्या नहीं है। कब हो जाता पूर्ण घन? जब दो भी तीन के युग्म में आता। तो एक प्रश्न इसी से बनता है, एक संख्या दी रहती है और कहा जाता है कि इसमें कम से कम किससे गुणा करें या कम से कम किससे भाग करें कि वह एक पूर्ण घन बन जाएगा। तो ऐसे प्रश्न में यदि पूछ दिया जाए कि कम से कम कितना से गुणा करें कि पूर्ण घन बन जाएगा, तो आप यहीं से बता सकते हैं जिसका तीन का युग्म नहीं बना उसका तीन का युग्म बनाने के लिए और इसमें कितना डालना पड़ेगा, यानी कितना से गुणा करना पड़ेगा, ये आपको यहीं दिख जाएगा। जैसे पाँच तो है तीन, लेकिन दो है दो ही, तो एक दो यदि हम और डाल दें तो यह निश्चित रूप से तीन के ग्रुप में हो जाएगा, तीन के समूह में हो जाएगा, और जैसे ही तीन का समूह होगा तो वो एक पूर्ण घन बन जाएगा। तो इसी से सेम इसी से एक और प्रश्न बन गया कि छोटी से छोटी संख्या बताएं, छोटी से छोटी संख्या बताएं जिससे 500 को गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण घन हो जाएगा, पूर्ण घन प्राप्त होगा या हो जाएगा, पूर्ण घन प्राप्त होगा।
तो ऐसी स्थिति में हूबहू यही काम आपको करना है, जो भी संख्या दी गई है उसका अभाज्य गुणनखंड कर लेना है। हम लोग चूंकि पहले से किए हुए हैं तो काफ़ी आसान हो गया। उसके बाद तीन तीन का आपको समूह बना लेना है, जिसका बन गया बहुत अच्छी बात, और जितना घट रहा है सिर्फ उतना है। जैसे दो का दो है, एक घट रहा है तो मात्र एक ही इसमें डालेंगे हम लोग, अर्थात दो से गुणा करने पर पूर्ण घन हो जाएगा, पूर्ण घन हो जाएगा। अब ऐसा ही प्रश्न आपको भाग के लिए भी बन सकता है। तो आप सोचिए भाग करने का क्या मतलब है, उसमें से कुछ न कुछ निकालना, हटा देना। तो जैसे हम लोग डाल रहे थे गुना करने में, तो आपने देखा क्या घट रहा था, अब यहाँ क्या अधिक हो रहा है, जो सब अधिक है उसको साफ कर दीजिए, हटा दीजिए, निकाल दीजिए, तो भाग वाला भी प्रश्न बन जाएगा। तो भाग का थ्योरी हम नहीं बता रहे हैं आपको, आप खुद से सोचिए और बनाइए। तो प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हम लोगों ने जाना कि घन क्या है, कैसे ज्ञात किया जाता है, कुछ संख्याओं के घन, साथ ही साथ उनकी इकाई अंक पर हम लोगों ने बात किया, पूर्ण घन संख्या पर बात किया, साथ ही साथ किसी संख्या में कौन सी कम से कम संख्या से गुना या भाग करें कि वो पूर्ण घन हो जाएगा। इतना पर आधारित आपके पाठ्य पुस्तक में अभ्यास के ढेर सारे प्रश्न दिए गए हैं। आशा है आप सभी प्रश्नों को करेंगे और हम लोग जब अगली कक्षा में मिलेंगे तो इसी का जो दूसरा भाग है घनमूल, उस पर चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं और नई जानकारियों के साथ घनमूल के साथ अगली कक्षा में। तब तक आप खूब अभ्यास करते रहिए और अभ्यास करने के बाद मिलिए। खूब खुश रहिए, खूब अभ्यास कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। नमस्कार।